Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट technology वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आप सभी व्यूअर्स ने जरूर सुना होगा Polygraph Test या फिर Lie Detector के बारे में, लेकिन सोचते होंगे कि आखिर कैसे एक machine पता लगा लेती है कि वो जो इंसान है वो सच बोल रहे हैं या नहीं। दोस्तों, आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूं, आपको बताऊंगा Lie Detector machine के बारे में, उसकी कंप्लीट हिस्ट्री क्या थी और आज की डेट में दोस्तों ये किस स्टेज में है और बेसिकली काम कैसे करती है। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जहां तक बात है हम सभी के डेली रूटीन की, तो हम पता नहीं कितने सारे सच बोलते हैं, पता नहीं कितने सारे झूठ बोलते हैं, फिर चाहे वो इंटेंशनल हो चाहे वो अनइंटेंशनल हो। बहुत बार दोस्तों बहुत ही छोटी-छोटी बातें होती हैं, हालांकि सच बोले तो अच्छी बात है, लेकिन उन केसेस में झूठ बोले तो भी कुछ बड़ा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन दोस्तों जब मैं आपसे बात करता हूं किसी ऐसे स्टेटमेंट की जिसके ऊपर बहुत सारी चीजें टिकी हैं, यहां पर दोस्तों बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल है, मान लीजिए कोई court हियरिंग है, किसी विक्टिम का कोई स्टेटमेंट है, किसी सस्पेक्ट का कोई स्टेटमेंट है, तो यहां पर दोस्तों हमारे लिए जानना बहुत जरूरी बन जाता है कि आखिर वो इंसान सच बोल रहा है या नहीं। अब देखिए, अगर आप एक एक्सपर्ट है, जैसे अगर हम कहते हैं Hindi में कि आपने दुनियादारी बहुत देखी है, आपको दुनियादारी की समझ है, तो हो सकता है कि आप अगर किसी इंसान के सामने बैठ के उससे बात करें तो शायद आप जज कर पाएं कि वो जो इंसान है वो सच बोल रहा है या नहीं। लेकिन एक्यूरेसी जो है ना वो दूर दूर तक कभी भी आप हिट नहीं कर पाएंगे। हो सकता है कभी तुक्का लग जाए तो आपका जवाब सही निकल जाए, लेकिन ऐसे में दोस्तों एक सामने बैठे हुए इंसान से बात करके पता लगाना कि वो सच बोल रहे हैं या नहीं, बहुत ही मुश्किल काम है। लेकिन अगर एक machine ऐसा काम करे तो शायद दोस्तों एक्यूरेसी बढ़ सकती है। और इसी सोच के साथ में 1921 में पहली बार जॉन लार्सन ने दोस्तों डेवलप किया था इस test को, जो खुद एक मेडिकल स्टूडेंट थे यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के। अब दोस्तों 1921 के बाद से लेके आज तक हम सभी इस test में कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट्स करते आ रहे हैं और कोशिश ये करते हैं कि इसकी एक्यूरेसी को हम कैसे ज्यादा से ज्यादा बढ़ा सकें। लेकिन फिर भी आज की डेट में भी दोस्तों ये एक क्वेश्चनेबल चीज है, बहुत सारी जगहों पे इसको अलाउ किया जाता है, बहुत सारी जगहों पे ये Illegal भी है। जहां तक मैं आपसे बात करता हूं India की, तो यहां पे दोस्तों India में ये test कंप्लीटली legal है, फोर्सफुली किसी के ऊपर भी ऐसा कोई test नहीं किया जा सकता है। लेकिन हां, अगर कोई विलिंगली चाहे इस test का हिस्सा बनना तो वो दोस्तों कंडक्ट किया जा सकता है, ये फिर भी कंप्लीटली legal है, लेकिन इसको court में एक स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं माना जाता। अब अभी तक भी आप सोच रहे हैं कि आखिर ये test काम कैसे करता है, तो दोस्तों हमारा जो दिमाग है वो तो एक प्रोसेसर है। अभी मैं क्या बात बोल रहा हूं, क्या मैं अगला शब्द बोलूंगा, ये सारी चीजें मेरे दिमाग से निकल के आ रही हैं, वो कंप्लीट प्रोसेसिंग कर रहा है और जिसके बाद मैं आपसे बात कर पा रहा हूं। तो ऐसे ही केस में अगर मुझे सच बोलना हो या अगर मुझे झूठ बोलना हो तो जो प्रोसेसिंग दोस्तों है वो तो मेरा दिमाग ही करेगा, लेकिन ऐसे में जो आउटकम है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा।
जहां तक मैं आपसे बात करता हूं ब्लड प्रेशर की, पल्स रेट की, रेस्पिरेशन रेट की, या फिर दोस्तों इवन स्किन रेजिस्टेंस की, जो कि डिपेंड करेगी पसीना मैं कितना छोड़ रहा हूं, मेरे हाथ से कितना पसीना निकल रहा है, मेरे माथे पे कितना पसीना आ रहा है, ये सभी दोस्तों जो पैरामीटर्स हैं वो चेंज हो जाते हैं। और ऐसे में पता लगाया जा सकता है अगर इन सभी पैरामीटर्स को क्लोजली मॉनिटर किया जाए कॉन्स्टेंटली कि जो इंसान है वो सच बोल रहा है या नहीं। लेकिन फिर भी दोस्तों यहां पे इसकी जो वैलिडिटी है वो एक क्वेश्चन मार्क के नीचे है। बहुत से लोग ये बोलते हैं कि ये जो machine है ये बिल्कुल भी एक्यूरेट नहीं है, बहुत से लोग ये बोलते हैं काफी एक्यूरेट है, मतलब मिक्स्ड यहां पे ओपिनियंस है सभी के। बहुत से लोग ये बोलते हैं कि इसको bypass करना बहुत ही ईजी है, बहुत से लोग ये बोलते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे फॉल्स पॉजिटिव्स भी आते हैं, यानी कि इंसान ने तो सच ही बोला था लेकिन machine ने ये बता दिया कि नहीं आपने झूठ बोला है। तो यहां पे दोस्तों देखिए अब क्वेश्चनेबल चीज है, लेकिन फिर भी technology तो है ही, तो ऐसे में इसको आज की डेट में भी बहुत सारी जगहों पे काम में लिया जाता है। अगर दोस्तों मैं आपसे बात करता हूं कई बार रिक्रूटमेंट प्रोसेस की, अगर मान लीजिए कोई इंसान है किसी सीक्रेट फोर्स में एंटर कर रहा है, पुलिस में आ रहा है, अगर मान लीजिए वो जा रहा है आर्म्ड फोर्सेस में, तो यहां पे दोस्तों बहुत बार अलग-अलग स्टेजेस में ऐसे test जो है वो इंटरनली कंडक्ट करवाए जाते हैं। या फिर दोस्तों इसके अलावा बहुत बार तरह-तरह की जो बड़ी कंपनीज हैं, जो बहुत बड़े-बड़े कॉर्पोरेट ग्रुप्स हैं, वो भी अपने एम्प्लॉइज के ऊपर इन test को लगाते हैं, जिसके बाद में वो ये जान पाते हैं कि वो जो इंसान है उसमें कितनी ऑनेस्टी है, वो इंसान जो है वो सच बोलता है या नहीं। लेकिन फिर भी क्वेश्चनेबल है, court में तो इसको मानते नहीं है। court में दोस्तों यहाँ पे कंप्लीटली legal भी है फोर्सफुली किसी के ऊपर ये test कंडक्ट करवाना। लेकिन India में आपको जगह-जगह पे बहुत सारे ऐसे प्राइवेट कंपनीज मिल जाएंगी जो इस test को कंडक्ट करवाती हैं। और ऐसे में अगर आप चाहें किसी भी रीजन की वजह से, अगर जिसके ऊपर आपको test करवाना है, अगर वो खुद से वॉलंटरली इसका हिस्सा बनने को इच्छुक है तो आप उस पर वो test कंडक्ट करवा सकते हैं। अब दोस्तों यहां पे देखिए होता क्या है इस machine में कि जो सवाल पूछे जाते हैं उस test के दौरान वो होते हैं बेसिकली येस और नो, यानी कि जो जवाब है वो देना होता है या तो हां में या तो ना में। अब जो सवाल हैं वो बहुत सारे रिलेवेंट सवाल भी होते हैं, बहुत सारे इररिलेवेंट भी होते हैं, जिनका उस चीज से कोई भी दूर दूर तक लिंक नहीं होता है, लेकिन वो दोस्तों पूछे जाते हैं एक बेसलाइन तैयार करने के लिए कि आखिर आपके जो नॉर्मल पैरामीटर्स हैं वो कैसे रहते हैं नॉर्मल कंडीशंस में, और जब आप कोई झूठ बोलेंगे तो उनमें आपको कैसा चेंज देखने को मिलेगा। लेकिन फिर भी अगर आप गूगल करें तो आपको बहुत सारी टेक्निक्स मिल जाएंगी how to bypass a polygraph test. तरह तरह दोस्तों यहाँ पे सिनेरियोज हैं कि आप कैसे अपनी सभी चीजों को, सभी पैरामीटर्स को कंट्रोल में रख सकते हैं और झूठ भी बोल जाएं तो भी उस test को क्लियर कर सकते हैं। लेकिन क्वेश्चनेबल चीज है भाई, कोई मानता है कोई नहीं मानता है। आप मुझे बताइए कि अगर आपको देना पड़े एक Polygraph Test, आपसे कोई सवाल पूछा जाए और आपको उसका जवाब झूठ देना है, तो क्या आप एकदम आराम से कॉन्फिडेंटली जवाब देने के बाद में बच जाएंगे? क्या आपको ऐसा लगता है? दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कोई सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिए। अगर आपने वीडियो को लाइक Share नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और Share भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ही वीडियोज लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।